जय महाकाल दोस्तों। आज हम देखेंगे भारत के सात ऐसे दिव्य धाम जो भारत में है। दोस्तों, आज हम बात करते हैं भगवान शिव के प्राचीन मंदिर, जो कि भोले बाबा के सबसे प्राचीन मंदिर है। इन मंदिरों में भगवान शिव के दर्शन करने के लिए भक्तगण भारत से ही नहीं, बल्कि विदेश से भी आते हैं। तो आज जानेंगे हम भगवान शिव के प्राचीन मंदिरों के बारे में, जो भारत में है। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों हम जम्मू कश्मीर अमरनाथ बाबा की गुफा। भारत और भोले बाबा के धार्मिक स्थलों में से एक है बाबा अमरनाथ। के दर्शन के लिए श्रद्धालु बहुत ही दूर दूर से आते हैं। बाबा अमरनाथ की गुफा बहुत प्राचीन एवं अद्भुत दिव्य है। इसके बाद में बात करते हैं दोस्तों हम आंध्र प्रदेश के मल्लिकार्जुन मंदिर के बारे में। यह मंदिर आंध्र प्रदेश के कुरनूल कुरनूल इलाके में है। यह भोले बाबा का मंदिर बहुत ही अद्भुत है और इसमें की गई अलग अलग तरह की नक्शी काम अप्रतिम अप्रतिम है। पर्यटकों को अपनी तरफ़ आकर्षित करती है। यहाँ श्रद्धालुओं की काफ़ी भीड़ रहती है। यह मंदिर अविस्मरणीय है। इसके बाद में बात करेंगे हम दोस्तों उड़ीसा के लिंगराज मंदिर। उड़ीसा में स्थित भगवान शिव का मंदिर बहुत प्राचीन और खूबसूरत है। यह शिव मंदिर बहुत विशाल और सुंदर है। भोले बाबा के इस मंदिर को देखने के लिए भक्तगण भारत से ही नहीं, बल्कि बाहर देश से भी आते हैं। कर्नाटक मुरुदेश्वर शिव मंदिर अरब सागर के तट पर है। इस मंदिर में भोले बाबा की दूसरी सबसे बड़ी दूसरी मूर्ति स्थापित है, जो कि बहुत सुंदर मूर्ति है। इस मंदिर में जाने के बाद मन को बहुत ही शांति, बहुत प्रसन्नता मिलती है और इस शांति, शांत वातावरण में जाने का, शांत वातावरण में से बाहर निकलने का मन ही नहीं होता। तो ये मंदिर बहुत ही अद्भुत है दोस्तों। इसके बाद में हम बात करेंगे तमिलनाडु के रामनाथपुर ज़िले का यह भगवान शिव का मंदिर चारों धाम की यात्रा में से एक है। इसके अलावा यहाँ स्थापित शिवलिंग बारह द्वादश ज्योतिर्लिंगों में से एक माना जाता है।
अब बात करते हैं हम केदारनाथ मंदिर। भोले बाबा का केदारनाथ मंदिर भी भारत के सबसे प्रसिद्ध शिव मंदिरों में से एक है और इस अद्भुत शिव मंदिर की खासियत यह है कि इस मंदिर के द्वारा सिर्फ अप्रैल से लेकर नवंबर में ही खोलते हैं। बाकी टाइम इस मंदिर के द्वार बंद रहते हैं। यहाँ पर मौजूद शिवलिंग काफ़ी प्राचीन है। वाराणसी काशी विश्वनाथ मंदिर पिछले कई हज़ारों सालों से वाराणसी में स्थित है। काशी विश्वनाथ मंदिर बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है और इस मंदिर को देखने के लिए <clears throat> और भोले बाबा के दर्शन के लिए श्रद्धालु बहुत दूर दूर से आते हैं। तो दोस्तों, यह थे भोले बाबा की सबसे प्राचीन शिव मंदिर। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। सबसे पहले तो कमेंट में जय महाकाल लिखे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें। मैं ऐसे ही अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए लाता रहता हूँ। जय भोले बाबा, जय महाकाल, जय शिवाय, ओम नमः शिवाय। मिलते दोस्तों अगले वीडियो में।